आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चैनल जिक्के कलासे जुनीस सो बहतर और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर रहा हूँ विद्या संबल गेश फेकल्टी वेकेंसी अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा चली वीडियो क भी सुरुवात करते हैं यह आप देखिए राज की महाविद्याले गोविंदगड अलवर विज्यप्ति तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए कम से कम साथ महाविद्याले की विज्यप्ति लेकर आया हूँ ठीक है तो इसके अंदर आवेदन फीस आवेदन पर करिया अंतिम्ति थी योग्येता सेलेक्षन पर करिया मान दे और कब तक रखेंगे यह सारी चीज़े मैं आपको एक साथ लाश्ट के अंदर बता दूँगा फिलाल सिरफ आप जो है यह कोलेजों का विज्यापन देख लीजे ठीक है तो इस महाविद्याले में आवेद किये नोडल महाविद्यले दोलपूर ठीक है अब इसमें किस-किस विशे के लिए बरतिगा विज्यापन जारी किया गया है वो आप आराम से देख लीजे ठीक है तो इसमें आवेद्न की जो लाश्ट डेट है यह है नो मार्च दो हजार चोबीस और यह इसके धिन दो रास से इस माविद्यले हैं ठीक है और ये इनके विशए हैं अलग-अलग माविद्यले में कौन-कौन सी विशियों के लिए यह विग्यप्ती जारी की गई है फिलाल आप सिरफ यह देखें, फिर सारी चीजें में लास्ट मैं आपको एक साथ बता दूआ, अगला जो माविद् इसके दुवरा ये विग्यपति जारी की गई है तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें जो आवे दिन की लाज डेट है वो है 11 मार्च 2024 ठीक है अब ये इसके अंदर दो रासे समाविदेले हैं इस नोडल माविदेले के दिन दो रासे समाविदेले हैं और ये इनके लिए अलग-अलग विशे के लिए विग्यापन जारी किया गया है तो आप इनको आराम से देख लीजे अगला जो माविद्यले है ये है राजकिय कन्या माविद्यले गोविंदगड जेपुर इसके दुआरा ये विग्यापति जारी की गई है तो इसमें आवेद्न की जो लास डेट है ये है ग्यारा मार्च दो हजार चोबीस साइं पांच बजे तक इसमें किस-किस विशे के लिए विग्यापन जारी किया गया है वो विशे भी आप इसमें आराम से देख सकते हैं ठीक है अगला जो माविद्यले ये आपके सामने है राजकिये कन्या माविद्यले दूनी टॉंक ठीक है इसके दुआरे ये विग्यपति जारी की गई है तो ये पूरी विग्यपति आप देखिए इसमें आवेद्न की जो लास डेट है वो है 11 मार्च 2024 दोपहर दो बजे तक और किस-किस विशे के लिए आवेद्न फोर मामंत्रित किये गए हैं वो आप इसमें देख लिजे फिर अगला जो माविद्यले है ये है राजकिये माविद्यले नांगल राजावतान दोसा इसके दुआरा ये विग्यापन जारी की गई है तो इसमें जो आवेद्न की लास डेट है वो है 9 मार्च 2024 और इसमें किस-किस विशे के लिए ये विग्यापन जारी की अगया है वो आप विशे भी देख सकते हैं ठीक है अगला जो माविद्यले है ये आपके सामने है राजकिये महविद्यले जायल नागोर इसके दुआरा ये विग्यापती जारी की गई है तो ये आप देखिए अब इसमें जो आवेद्न करने की लास डेट है वो है 11 मार्च 2024 दोपहर 3 बजे तक ठीक है और इसमें कुण-कुण से विष्यों के लिए आवेद्न फोर्म जो आमंतृत किये गए है वो आप इसमें देख सकते है ये आपके सामने विष्ये है ठीक है अब अगला जो माविद्यले है ये है राजकिये नहरू मेमोरियल माविद्यले हनुमानगड तो इसके दुआरे विग्या बंजारी किया गया है इसमें आवेदन की लाज डेट है 11 मार्च 2024 साइं तीन बजे तक और इसके अधीन इस नोडल माविद्यले के अधीन तीन जो माविद्यले हैं वो संचालित है राजके माविद्यले टीबी जिला हनुमानगड राजके कन्या माविद्यले पिली बंगा और राजके संगरिया माविद्यले ठीक है और तिनों के अंदर किस किस विशे के लिए विग्यापन जारी किया गया है वो आप इसमें देख सकते हैं ठीक है यह आपका लास्ट विग्यापन हो गया अब मैं आपको एके करके जो है पूरी डिटेल से पूरी चीज जो हो समझा देता हूं सबसे पहली बात ये जो माविद्यले हैं इन्होंने विद्यासंबल योजना के तहत कालांस आधार पर अध्यापन कारी कराने के लिए गेज फेकल्टी सिक्सकों से आवेदन फोरम जो है वो आमंतरित किये हैं तो इसमें आवेदन जो फीस है वो निल है यानी आवेदन के लिए आपको कोई जो है आवेदन फीस अधा करने की आवश्यक्ता नहीं है बिलकुल निश सूलक है दूसरी बात आवेदन फोरम आप कहां से प्राप्त करें तो आप चाहें तो ये जो कोलेज हैं इनकी जो ओफिशिल विवसाइट है वहां से आवेदन फोरम डाउनलोड कर सकते हैं आप चाहें तो आयुकताले कोलेज जेपुर की ओफिशल वेवसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। आप चाहें तो हमारा टेलिग्राम चेनल है जिक्के कलासेज 1922 उसको सस्क्राइब कीजेगा। आप चाहें तो आपको आवेदन केसे करना है तो आवेदन आपको ओफिशल वेवसाइट से फोरूम अगरे जो डाउनलोड करना है परक्रिया मैंने आपको बता दी अब उस आवेदन फोरूम को पूरन रूप से बरकर करके और उसके साथ में अपने जो एकेडमिक डोकुमें एकेडमिक डोकुमेंट्स के अंदर है जो अमतालिका है प्रमानपत्र है और डिग्री है ठीक है जिसे बी ए होती है अमे होती है उनकी डिग्री होती है उनका प्रमानपत्र नहीं होता है तो वो पलस अपना जो experience certificate है जितने साल का आपको experience है वो certificate है उनकी self-attested photocopy, research paper उनकी self-attested photocopy अगर आप ARC-SIT category में अपलाई कर रहे हैं तो CAST certificate की self-attested photocopy अगर कोई seminar वगर अटेंड किया वा तो seminar की self-attested photocopy यह सारी जो आपको self-attested करके आवेदर फोरूम के साथ लगाने हैं और इनको लिफापे में डालना है और लिफापे के उपर जो आपको लिखना है विद्यासंबल योजना के तहते जो है गेश फेकल्टी अतिति सिक्सक के लिए आवेदन पत्र और फिर अपने विशे का नाम लिखना है ठीक है फिर आपको जो एड्रिस लिखना है जिस कोलेज के दुआरा जिस नोडल कोलेज के दुआरा ये विग्या पंजारी की है तो उसके स्रीमान प्राचारी है और उस नोडल कोलेज का नाम फिर वो किसी स्थान पर है वो फिर किस जिले में वो उसके पिन कोड नमर और बाइन साइड में आपको जो अपना राज किये नहरू मेमोरियल माविद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् में या संबद विसे में पिचपन परतिसद मर्क्स के साथ में आपके पास में मास्टर डिगरी यानि पीजीग डिगरी होनी चाहिए अब इसके साथ और क्या होना चाहिए इसके साथ साथ विश्व विद्याल अनुदान आयोग यानि UGC या CSIR के दुआरा जो राष्ट्रिय पत्रता परिक्षा आयोजित की जाती है नेट वो आप क्वालिफाइड होने चाहिए अगर आप नेट क्वालिफाइड नहीं है तो जो स्टेट पत्रता परिक्षा ओरती है सेट या स्लेट वो आप क्वालिफाइड होने चाहिए अगर दो नहीं है तो और भी बड़िया बात है और या आप UGC रूल्स 2009 या 2016 के तहत पीएचडी या एमफिल क्वालिफाइड होने चाहिए ठीक है और जिन अब्यार्थियोंने 11 जुलाई 2009 से पहले पीएचडी की है या जिसकी पीएचडी का रेजिस्ट्रेशन 11 जुलाई 2009 से पहले का है उन्हें समंदित विश्वी विद्या लेकिए कुल सची यानि रेजिस्ट्रार और संकाय अदेक्स यानि दीन के दुआरा स्कोर के आदार पर आपका इसमें सेलेक्शन होगा ठीक है अब मानदे कितना दिया जाएगा तो इसमें मानदे जो है वो 800 रुपे पर कालांस आपको प्रदान किये जाएंगे एक कालांस के 800 रुपे और यह सेकिंड सेमेस्टर के लिए विज्या पंजारी किया गया तो हर एक कालांस आएगे आपकी ठीक है तो एक सब्ता में आपको दिक्तम 14 कालांस लेने है और इसमें आपको जो मानदे दिया जाएगा वो 50 कालांस पूरे होने के बाद में दिया जाएगा यानि मैंने के आदार पर मानदे नहीं दिया जाएगा बलकि जब भी आपके 50 कालांस पूरे हो जाएंगे उसके बाद में आपको मांदे दिया जाएगा तो आपका मांदे जो होगा वो 40,000 रुपे इसके अंदर होगा ठीक है अब इसके अंदर आपको कब तक रखेंगे तो ये सेकिंड सेमेश्टर की जो है अध्यापन के लिए आपको रखा जा रहा है तो सेकिंड सेमेश्टर की प्रिक्स्या प्रारम होने तक रखेंगे या फिर सेकिंड सेमेश्टर का सिलेबस पूरा होने तक आपको रखेंगे दोनों में जो भी पहले हो जाएगा तभी आपको पद से अटा दिया जाएगा इसके साथ साथ में दो बाते हो रहे हैं कि अगर माल लिजे आपके सब्जेक्ट में आपके कोलेज में पर्मानेंट फेकल्टी आजाती है तो उसी दिन आपको पद से अटा दिया जाएगा या आपके सब्जेक्ट में आपके कोलेज में डेपूटेशन से कोई फेकल्टी आजाती है तो भी आपको उसी दिन पद से हटा दिया जाएगा तो ये पूरी जो है मैंने विद्धासंबल योजना के तहते जो गेज फेकल्टी से जुड़ी बाते थी वो इस वीडियो के इंदर आपको बताईए वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जुरूर बताएगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद